नमस्ते बच्चों, विज्ञान के सेशन में आप लोगों का स्वागत है। चुंबकों द्वारा मनोरंजन, यह हमारा चैप्टर पूरा हो चुका है और चैप्टर जब पूरा हो जाता है हमारा प्रश्न और उत्तर के सेशंस होते हैं। सो बच्चों, हम जो है ये इस सेशन में और एक और सेशन होगा जिसमें हम प्रश्न और उत्तर डिस्कस करेंगे। हमारी कोशिश, जैसा आप जानते हैं, हमेशा यही होती है कि जितने आपके बुक में प्रश्न है उन सबके उत्तर आपके साथ हम डिस्कस कर सकते हैं। तो हम आज का सेशन स्टार्ट कर रहे हैं और आज का पहला प्रश्न ले रहे हैं, वो है आपको रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। सो ये जो है, अब आपके सामने रिक्त स्थान है, आंसर सोचते जाएं और फिर आप चेक, हम आपको आंसर दिखाएंगे। आप देखिए आपको याद, जो आपने पढ़ा है वो याद है या नहीं। तो कृत्रिम चुंबक विभिन्न आकार के बनाए जाते हैं, जैसे नाम आपने तीन सोच लिए, चलिए चेक करिए। छड़ चुंबक, दूसरा क्या नाम पढ़ा था हमने? नाल चुंबक, एक और नाम पढ़ा था हमने बेलनाकार। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। जो पदार्थ चुंबक की ओर आकर्षित होते हैं वे क्या कहलाते हैं? चुंबक की ओर आकर्षित होते हैं, आ गया आंसर, चलिए चेक कर लीजिए। चुंबकीय पदार्थ कहलाते हैं। कागज एक पदार्थ नहीं है, कागज एक चुंबकीय पदार्थ नहीं है। Very good. प्राचीन काल में लोग दिशा ज्ञात करने के लिए डैश का टुकड़ा लटकाते थे। किसका टुकड़ा लटकाते थे? पढ़ा था ना, चलिए सोच लीजिए, छड़ चुंबक का। ठीक है, तो चुंबक के सदैव डैश ध्रुव होते हैं, बिल्कुल ठीक। आप चाहे तो आप लिख दीजिए दो ध्रुव होते हैं, या आप उत्तर दक्षिण ध्रुव होते हैं, ये भी आप लिख सकते हैं, दोनों आंसर ठीक माने जाएंगे। अब आपको सही और गलत बताना है, चलिए सोचते जाइए आंसर। बेलनाकार चुंबक में केवल एक ध्रुव होता है, हमने क्या पढ़ा था? पहले आंसर चेक कर लेते हैं, क्या है इसका, सही या गलत? चेक करिए, गलत। ठीक है, हाँ, हमने पढ़ा था कि चाहे हम चुंबक के कितने भी टुकड़े कर दें, चाहे कोई भी शेप का चुंबक हो, हमेशा उसके दो ध्रुव मिलते हैं। वो ध्रुव के नाम क्या है? उत्तर और दक्षिण। Very good. कृत्रिम चुंबक का आविष्कार यूनान में हुआ था, कृत्रिम आर्टिफिशियल चुंबक का, सही या गलत? गलत है। चुंबक का आविष्कार हुआ था यूनान में, है ना, लेकिन कृत्रिम चुंबक तो धीरे धीरे बनाए गए। अब कहाँ है वो तो हम पूरी हिस्ट्री पढ़ेंगे तब पता चलेगा कृत्रिम चुंबक सबसे पहले कहाँ बना था। चुंबक के समान ध्रुव एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं, सही या गलत? समान ध्रुव, मुझे तो लग रहा है ये सही है, आपको? हाँ, तो बताइए कि आकर्षण कौन कौन से ध्रुव करते हैं? समान ध्रुव नहीं, असमान ध्रुव। असमान ध्रुव आकर्षण करते हैं और समान ध्रुव प्रतिकर्षित करते हैं। ठीक है, लोहे हमेशा याद रखें कि सेम पोल्स आपके क्या होते हैं, सेम पोल्स रिपेल करते हैं और अपोजिट पोल्स अट्रैक्ट करते हैं। लोहे के बुरादा छड़ चुंबक के समीप लाने पर इसके मध्य में अधिक चिपकता है। पढ़ा था ये तो आपको बिल्कुल याद आ गया होगा, ये गलत है। थोड़े से और हैं, इनको हम और देखते हैं। छड़ चुंबक सदैव उत्तर दक्षिण दिशा को दर्शाता है, सही है। किसी स्थान पर पूर्व पश्चिम दिशा ज्ञात करने के लिए कंपास का उपयोग किया जा सकता है, पूर्व पश्चिम दिशा को करने के लिए, सही है, क्योंकि कंपास से हम सारे डायरेक्शंस, मतलब एक डायरेक्शन में निडल रुकती है, लेकिन फिर हम बाकी डायरेक्शंस के बारे में ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं। रबड़ एक चुंबकीय पदार्थ है, रबड़ चुंबकीय पदार्थ है, सही गलत? गलत है, बिल्कुल ठीक। आगे थोड़े से हम और प्रश्न देखते हैं। ये देखा गया है कि पेंसिल छीलक यद्यपि प्लास्टिक का बना होता है फिर भी वह चुंबक के दोनों ध्रुवों से चिपकता है। उस पदार्थ का नाम बताइए जिसका उपयोग इसके किसी भाग के बनाने में किया गया है। तो जो पेंसिल शार्पनर में एक ब्लेड होता है, मालूम है ना, वही तो छीलता है, है ना, जो लोहे से बना होता है। लोहा एक चुंबकीय पदार्थ है, यही कारण है कि चुंबक के ध्रुवों द्वारा आकर्षित होता है। तो जैसा आपको याद होगा जब मैं सेशन कर रही थी तो मैंने आपके शूज का कहा था कि शूज अट्रैक्ट होंगे या नहीं। अगर शूज में आपका जो बकल है कुछ ऐसा है जो आपका लोहे का बना हुआ है तो जरूर वो कुछ उसका उस पार्ट के पास अगर चुंबक होगा तो जरूर वो अट्रैक्ट होगा, लेकिन खाली अगर हम रबर का पार्ट जैसे अगर सोल है वो रखेंगे तो अट्रैक्शन नहीं होगा। तो ये याद रखें, कहीं अगर आपके कोई एक एग्जाम्पल ऐसा आ रहा है जिसमें वो कह रहे हैं कि ये प्लास्टिक का बना है लेकिन अट्रैक्ट हो रहा है, तो कारण क्या है, तो हमें उसकी क्या करनी है, शेप सोचनी है कि उसके अंदर क्या ऐसी लोहे की चीज है जो मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट हो रही है। तो यहाँ पे जैसे आपको शार्पनर का एग्जाम्पल दिया, आपका और भी एग्जाम्पल देखकर पूछ सकते हैं। तो मेन हमें बस ये ध्यान रखना है कि चुंबक पदार्थ होगा तो वो जरूर चुंबक की तरफ अट्रैक्ट होगा। अब क्या है, आपको यहाँ पे आए दे रखा है कॉलम ए कॉलम बी, यहाँ पे पोल का दे रखा है, यहाँ पे बता रखा है आकर्षण या प्रतिकर्षण। अब आपको जैसे यहाँ पे नॉर्थ नॉर्थ दे रखा है, आपको बताना है कि आकर्षण होगा या प्रतिकर्षण होगा। यहाँ पे आकर्षण है तो आपको ये एक लिखना है कि यहाँ पे पोल कौन सा होगा। क्लियर हुआ कैसे क्वेश्चन करना है? चलिए नॉर्थ नॉर्थ क्या होगा, आकर्षण या प्रतिकर्षण? चेक करिए, प्रतिकर्षण, बिल्कुल ठीक। अच्छा चलिए आकर्षण हो रहा है तो यहाँ क्या लिखेंगे, नॉर्थ है, आकर्षण हो रहा है, यहाँ पे हम लिखेंगे एस जो रिप्रेजेंट करता है साउथ के लिए। चलिए अब साउथ और नॉर्थ है तो क्या होगा, बिल्कुल जब नॉर्थ साउथ हो या साउथ नॉर्थ हो आकर्षण ही होगा। प्रतिकर्षण है तो यहाँ पे क्या होगा, एन, है ना, एन होगा, नहीं साउथ होगा। ठीक है, ये हम आपको चेक करना चाह रहे थे। तो साउथ साउथ है तो आपस में ही क्या होगा, प्रतिकर्षण होगा। जो सेम पोल्स हैं तो वो रिपेल करते हैं। तो ये हमारा, तो यहाँ पे देख लीजिए कि जब सेम पोल्स हैं तो प्रतिकर्षण हो रहा है, अपोजिट पोल्स हैं तो आकर्षण हो रहा है। चुंबक के कोई दो गुण लिखिए। चुंबक के विपरीत ध्रुव एक दूसरे को आकर्षित करते हैं और समान ध्रुव एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं। एक स्वतंत्र रूप से लटकी हुई चुंबक हमेशा उत्तर दक्षिण दिशा को इंगित करता है। अब वो चाहे आपका कोई भी शेप का मैग्नेट हो, वो हमेशा उत्तर और दक्षिण दिशा की ओर इंगित करता है। तो बच्चों आज के जो हमारा था सेशन, इसमें हमने थोड़े से प्रश्न उत्तर आपके साथ डिस्कस करे और देख रहे हैं ये प्रश्न उत्तर से अगर हम देखें तो हमारा काफी जो लेसन का एक रिवीजन हो गया है। मेन जो जो चीजें हमने पढ़ी हैं कि कैसे हमारा कंपास निडल है वो हमें डायरेक्शन के बारे में बताती है, चुंबक किस डायरेक्शन में रुकते हैं, आर्टिफिशियल जो चुंबक हैं वो किस किस शेप के हो सकते हैं, कौन से ध्रुव आकर्षण क्रिएट करते हैं, कौन से ध्रुव प्रतिकर्षण क्रिएट करते हैं, यही मेन टॉपिक्स हैं जिनकी अगर हमें नॉलेज है तो ये चैप्टर अगर हम कहेंगे तो हमारा बिल्कुल तैयार है। कोई हमें लंबी डेफिनेशंस नहीं लर्न करनी है। चुंबकीय पदार्थ क्या है, जो चुंबक की तरफ अट्रैक्ट करते हैं, आचुंबकीय पदार्थ जो चुंबक से अट्रैक्ट नहीं होते हैं। तो ये एक देखते हैं तो काफी काफी सिंपल है। तो आप बस पढ़ते जाइए, रिवाइज करते जाइए, ये चैप्टर तैयार होता जाएगा। तो हमारा इसके बाद एक और सेशन है जिसमें हम थोड़े से और आपके जो प्रश्न बचे हैं उनके उत्तर आपके साथ डिस्कस करेंगे। तो अगले सेशन में फिर मिलते हैं। बाय।